चलिए हम सभी सिखते हैं चूबिक क्रिस्टल इसके प्रिबियस मैंने क्या-क्या पॉइंट आपको एक्स्प्लेंड कर दिया था वो चीजे थोड़ा सा रिमाइंड करा देता हूं यह सी नन टेक्निकल यह सब्जेक्ट है में हम बता थे कि चार पार्ट में इसको समझने वाले एक तो में ने वाले हैं तो मतलब कितने पार्ट में हमें समझना है ये चीजे भी already explain करके बता थे कि mechanical property ये इतने part में हैं ठीके ये part मैंने समझाया था फिर crystalography को लेकर चले थे और जिसमें इसको भी on the basis of symmetry 7 part में divide किया गया था जिसमें पहला वाला cubic crystal है उसको लेकर चल रहे हैं ठीके cubic crystal जो है उसको हम लेकर चल रहे हैं तो यहां पर देखिए cubic crystal जो है ज्यान से समझें cubic crystal जो है यह है cubic crystal उसको लेकर चल रहे है cubic crystal उसका पहला वाला तो यह जू आदा आय बीचीॉपीक, को बोला जाता है बॉड़ी सेंटर कुभिक, बॉडी सेंटर कुभिक बोला जाता बॉड़ी सेंटर जाता है बॉर एक होता है लिसकों पांसे उन मismo करें सी डॉपीग टीक होता है today । ठीकAT दियान यह चीज़े तो अपने मतलब अभी तो सिप नाम देखा है अब देखिए एक एक को समझते हैं जो simple cubic होता है simple cubic का मतलब होता है कि इसके सभी जितने भी coroner है देखिए कितने coroner है यह आपका यह x direction है यह x ले लो यह अपका z हो गया यह y है ठीक है इसमें देखिए कि सभी coroner पे तो कितने atom है कितने atom है कितने atom है 12345678 8 atom है तो टोटल नंबर आप atoms कितने हैं 8 है simple cubic में मतलब क्या होता है कि सभी coroner पे atom body center cubic में मतलब सभी coroner पे atom है प्लस इस पूरे body का एक center पे भी atom है center पे center मतलब यह 3D view में समझे कि यह कमरे में है और उसका center मतलब यहां से उपर इसमें भी बीच में और इधर से भी बीच में और इधर से भी बीच में ठीक है 3D structure का एकदम center point है तो इसमें कितने हो रहे है यह total 8 और यह एक center में है हैं तो कितने होगे 9 हो गया तो इसमें number total number of item कितने होंगे BCC में तो 9 यह याद रखेंगे simple cubic में total of item 8 body central crystal में total number of item 9 देखे यह easy है total numerical tell है इसलिए easy लग को फिर बाद में face center cubic में देखे पहले number corner corner होता 8 है plus face कितने होते एक cubic है तो उसमें face कितने होगा ठीक है जैसे यह वाला पार्ट है इसका एक सेंटर फिर यह वाला पार्ट का भी एक सेंटर यह उपर वाले पार्ट का एक सेंटर यह नीचे वाले पार्ट का एक सेंटर फिर उसके वो समझना है, average number of atom is a cubic crystal, जिसको NAV से indicate करते हैं, NAV, NAV, ठीक है, NAV, जिसको बोले जाता है, average number of atom, average number of atom, जिसका formula आप देखे, जिसका formula क्या है, NC upon 8, NC मतलब corner वाले जितने भी number of atom है, NC मतलब corner atom कितने हैं, total, divide by 8, plus NF, face पे कितने हैं, आपको number of atom हैं, वो divide by 2, अब प्लस NI, NI का मतलब होता है interior, उसके अंदर कितने मतलब atom हैं, वो चीज़े हैं, ठीक है, अब इसके बेस पे, simple cubic का, ठीक है, BCC का और FCC का, मैंने यहाँ पर निकाल के रखा है, देख सकते हैं, यहाँ पर, देखिए, simple cubic में, सिर्फ होता है, NC, ठीक है, corner atom ही होते हैं, न तो interior होता है, और न तो face पे होता है, तो यह कितने होते हैं, 8, 8 upon 8, 1 हो गया, और यह 00 होते है, 1, आगया यह, simple cubic के लिए, average number of atom कितने होंगे, 1 होगा, याद कर लें, ठीक है, दिमाग में बैठाल भी सकते हो, बार बार इसको repeat करोगे, तो आपको आसानी से समझ में आजाएगा, BCC में देखोगे, तो corner तो 8 होता है, face पे एक भी नहीं होता है, लेकिन interior में एक होता है, तो यहाँ से 1 और यह 1, 2 आ गया, BCC का 2 हो गया, FCC का अबर देख लिए, FCC में है, जो number of average है, average number of atom है, यह देखे, corner पे 8 है, face पे 6 होता है, तो divide by 2, और यह integer में एक भी नहीं होता है, तो यहाँ से 1 और यहाँ से 3, तो 1 और 3, 4 हो गया है, ठीक है, तो इस तरीके से आप average number of atom private कर सकते हैं, समझ में आ गया होगा यह चीजे, average number of atom, यह चीजे आपको समझ में आ गया होगा, समझ में आ गया होगा, तो बहुत बढ़िया, अभी next समझते हैं, कि nearest distance between two atoms, जिसको, जिससे related कई सारे questions भी पूछे गये हैं, तो यह भी बहुत important है, देखे, क्या बोल रहा है, D जो होता है, nearest distance between two atom center, ठीक है, दो atom के center to center के बीच का nearest distance, nearest distance का मतलब है, समझ लो कि एकदम मतलब यह चिटके होगे हैं, तभी इनके radius और radius के बीच में यह आ सकता है, जैसे कि अगर simple cubic लेते हैं, तो यहाँ पर atom है, यहाँ पर atom है, यहाँ पर है, corner पे हैं, ठीक है, corner पे हैं, तो आपको पता है कि यहाँ का atom और यहाँ का atom, nearest distance क्या होगा, उसका center to center nearest distance किता होगा, जब atom और atom यह क्या attach है, ठीक है, atom और atom touch है, तो यहाँ पर देखें कि उसके center यहाँ पर आओ, इसका center यहाँ पर, तो इन दोने के बीच का distance कितना है, यह atom है, पूरा, यह atom है, पूरा sphere का, ठीक है, spherical part में है तो इनके बीच का distance क्या है, यह D है, यह D calculate करने के लिए आता है, तो देखिए, इसमें तो यही वाला item है, यही, हर जगा यही, और इनके बीच का distance A है, A है, ठीके, तो यह वाले part को देखोगे, इन दोनों के A है, मतलब यह D equal to क्या है, यहाँ पर देखोगे, D equal to क्या है, A आ A by 2 हो गया, ठीके, बहुत important है, यह याद कर सकते है, A by 2 किसके लिए है, simple cubic के लिए है, ठीके, अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, अब nearest distance BCC के लिए क्या होगा, तो BCC के लिए nearest distance जो देखेंगे, वो यह होगा, यहाँ पर इनके बीच का distance होगा, ठीके, जैसे कि रूम में है और रूम का जो यह interior ओला पर्ट है, यहाँ से सभी corner के बीच का distance क्या होगा, यहाँ से सभी corner के बीच का distance होगा, मतलब सबसे कम होगा, ठीके, तो वोई nearest distance निकालना है, तो यह बीच वाले पर्ट को देखो, यह कैसे निकालेंगे, देखो, अगर मालों यह वाला square पर्ट है यह वाला square पर्ट है, तो उसका यह वाला part निकालने के लिए क्या करोगे, यह वाला part निकालना है, तो क्या करेंगे, वन मिनट, एक मिनट, थोड़ा सा air आ गया था, ठीके, तो यहाँ पर देखेंगे, थोड़ा सा point बता रहा था मैं, यह part कैसे निकालोगे, तो आपको पत अब यह कैसा, यह वाला जो part है, यह और इसके perpendicular है, ठीके, तो यह तो root 2A है, और यह A है, तो उसके base पर यह root 3A आ जाता है, तो यह पूरा AB को अगर लेके चलते हैं, तो पूरा क्या है, देखो, एक तो center वाला atom पूरा आ जागा, और इसका half, center to center, इसके center से इसके center की बात क distance जो आ रहा है, इसका कितना आ रहा है, देखो, D plus D, ठीके, D plus D, कितना होगा, 2D, और यह distance जो है, यह इसकी अगर बात करेंगे, कितना है यह, root 3A है, यह जो distance हो कितना है, root 3A, ठीके, तो यहाँ पर D अगर देखेंगे, तो D को हम 2R में, अगर यह 2 divide कर दिये, तो D equal to root 3 upon 2A यह आ गया, और फिर D, 2R हो गया, 2A फिर divide करेंगे, तो root 3 upon 4A, यह BCC के लिए आ गया, R equal to root 3 upon 4A, यह important point आ गया, BCC के लिए, ठीके, अब FCC के लिए भी देख लेते है, important FCC के लिए भी है, ठीके, सेम उसी की तरह, तो FCC में देखोगे, तो यह center है न, तो इसका nearest distance यह आ सकता है तो यह वाला तो अभी already, इसके previous भी देखेंगे, root 2 आया था, तो यह वाला part को अगर देखेंगे, MO अगर part को देखते हैं, OM वाला part को, तो इसका भी इसी तरीके से, लेकिन इसका distance क्या है, root 2A है, तो 2D equal to root 2A, और यहाँ D को लिए लिए 2R रखेंगे, तो 2D जब 4R हो जा जाएगा, root 2 upon 4A आजाएगा, इसको अगर भी convert कर सकते हैं, लेकिन चलेगा, इतना भी लिखोगे तो चलेगा, I equal to root 2 upon 4A, rationalize भी कर सकते हैं, बाकी तो यह ठीक है, यह FCC के लिए, BCC के लिए, SCC के लिए, आपको idea मिल गया होगा, किनका radius क्या होगा, ठीके, in terms of उनके side का, ठ यह चीज़े आपको समझ में आगी होगा, अब इससे related देख लेते हैं, कुछ questions को, ठीके, आपको अगर देखना है, volume of cell जो होगा, अगर देखो, अगर मालो की radius form में होता है, तो 4 upon 3 pi r q, लेकिन अगर A cell के form में होता, तो क्या होता, 4 upon 3 pi a q होता, यह होता, ठीके, अब उसस related देखिए, यह question आया था, ESC 2018 में यह question पूछा था, what is the volume of FCC unit cell, in term of its atomic radius r, r के form में बताना है, FCC के लिए, देखिए, FCC के लिए बोला है, तो FCC के लिए, पहला नमर तो volume of cube क्या होगा, A q होगा, A q होगा, volume of q, अगर देखोगे, तो A q हो जाएगा, ठीके, उसके बार अब देखिए, A का formula क्या है, वो चीज़े apply कर दिए, A की value क्या थी, r equal to क्या आया था, देखिए, r equal to root 2 upon 4a आया था, FCC के लिए, तो A equal to क्या लिखेंगे, 4 upon root 2, r लिखेंगे, 4 upon, इसको अगर छोटा करना तो यह भी कर सकते, देखिए, यह 2 into 2 कर सकते है, into r upon root 2, तो यह, देखो इसको, एक 2 को हम root 2 into root 2 लिख सकते हैं, तो एक root 2 cancel क्या आ रहा है, 2 root 2 r आ रहा है, A equal to, तो यह A की जगा पर put कर दीजी, तो इसका cube निकल जाएगा, 2 root 2 r का cube का formula क्या हो जाएगा, 2 का cube 8, और root 2 का 2 root 2 होगा, तो A to 16 root 2 r cube आ जाएगा, ठीक है, तो इसकी value जो आ रही है, volume of cube क वो r के term में 16 root 2 तो इसमें option b right हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके के question, अब bcc के form में अगर पूछ लिया, in terms of, तो bcc के form में आप निकाल लेना, ठीक है, यह question आपको homework में देते हैं, bcc, और उसके base पर आपको answer बताना है कि क्या होगा, ठीक है, comment करके उसका answer जरूर बताएगा कि bcc के form में हो, तो क्या आएगा, या तो अगर ऐसा बोल दिया, hc के form में होगा, simple cubic के form में होगा, तो क्या आएगा, ठीक है, अब यहाँ पर थोड़ा साथ कुछ और important point देख लीजिए, choose the correct answer की बात कर रहा है, choose the correct answer, तो choose the correct answer में देखिए, simple cubic r equal to 2a, r equal to 2a होता है, नहीं, root 3 upon 4a है, ठीक है, निकालो के तो आपको आज आएगा, r के form में, तो यह भी देख सकते हैं, root 3 upon 4a, यह भी right है, bcc, r equal to 4, root 3a, यह नहीं है, ठीक है, तो यह दोनों right है, इससे related कुछ और important point यह आपे देख सकते हैं, जो simple cubic का radius है, वो greater होता है, bcc के, और bcc greater होता है, fcc के, आ आपको idea मिल जाएगा, और volume जो होता है, simple cubic का जादा होता है, radius जादा है, तो volume भी जादा ही होगा न, ठीक है, क्योंकि volume radius के उपर depend है, directly proportional में है, तो radius जादा है, तो यह simple cubic भी इससे जादा, यह इससे जादा, तो यह point थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे, ठीक है, यह point थोड probability होती हो, सब कुछ का idea मिल सके है, ठीक है, तो चलिए वो भी questions हम देख लेते हैं, कि ताकि हमें idea मिल सके है, यह questions है, यह questions, ठीक है, अब यहाँ पर थोड़ा साम सीखेंगे, अभी तक तो हमने nearest distance वाला देख लिया, ठीक है, फिर बाद में इसके पहले वाला एक देखिया थ average number of atom देख लिया था, अब APF देखेंगे, APF, क्या बताता है, atomic packing factor बताता है, APF, atomic packing factor बताता है, तो यह atomic packing factor क्या होता है, उसको बारे में देख लिए, वो क्या होता है, average number of atom into 4 upon 3 pi rq, volumes and volume of cell, volume of cell क्या होगा, aq होगा तो, और यह volume of sphere की बात कर रहा है, 4 upon 3 rq, sphere की बात कर रहा है, अब यहाँ पर देखिए, value put करके देखिए, simple cubic के लिए, simple cubic के लिए, nav 1 होता है, bcc average number of atom 2 होता है, और wccc का 4 होता है, ठीक है, यह तो nav आपका सब का पता है, ठीक है, और आपको a के form में r का value भी आपको सब का पता है, ठीक है, लिख भी सकते हैं, यहाँ पर, देखिए, पहले का r की value जो है, वो क्या है, a by 2 है, simple के लिए, दूसरे के लिए r की value क्या है, root 3 upon 4 a है, और तीसरे के लिए, root 2 upon 4 a है, यह value है, ठीक है, यह सब के लिए मैंने लिख दिया, अब यह value आपको यहाँ पू सिंपल क्यूबी के लिए a pf की value यह आता है, bcc के लिए यह आता है, और fcc के लिए यह आता है, हला कि मैंने यह सब भी calculate करके रखा है, कि अगर a pf, देखिए, एन वी simple क्यूबी के लिए 1 आ गया, 4 upon 3 pi r के लिए a upon 2 q कर दिया, a q कर दिया, यह सब solve करने पर pi upon 6 आता है, तो इसको solve करेंगे, तो आपकी value आ जाती है, आपे 0.52 आ जाएगा, फिर bcc के लिए भी वही करेंगे, तो आपका यह value आता है, और इसकी value आती है, root 2 upon 6 pi आता है, तो इसकी value आ जाती है, 0.74, तो यह इस तीनों के लिए a pf आपको दिख रहा है, और यहां पर मैंने लिखके भी आपको यहां पर idea भी मिल रहा होगा, simple cubic में a pf की value कम होती है, फिर bcc का जादा होता है, fcc का उससे जादा होता है, क्या a pf, ठीके, a pf को बोले जाता है, atomic packing factor बोले जाता है, atomic packing factor, इसमें आप देख सकते हो, कि एक और चीज़े इसमें देखा था, कि जो इसका मतलब radius वाला जो पाट होता है, वो जादा होता है, उपर की तरफ जैसे जाएंगे तो बढ़ता जाएगा, और density नीचे की तरफ आएंगे तो बढ़ता आएगा, density और a pf एक ही तरह के बता रहे हैं, ठीके, density और a pf एक ही तरह बता रहे हैं, radius उसके उल्टा बता रहे हैं, ठीके, कुछ थोड़ा सा एक टेबल बना के आप यहां पर समझ सकते हैं यह टेबल फ़र्म में भी आप समझ सकते हैं बहुत सारे प्रोपर्टीज लिख लिख दी है एपसी सी और सी को थोड़ा सा अगर और और यहां पर देखिए अगर आर के फार्म में देखोगे तो बी सीची का क्या आया था अगर इसकी वैलो फोर आया था और इसकी वैलो शिक्स आता है ठीक है इसकी वैलो कितने आता है सीख साता है, coordination number देखिए, coordination number आपको already नहीं पता है, तो आगे मैं आपको बताऊंगा कि coordination number क्या होता है बसरते हैं यहां बसिट number याद रखेंगे इन सब का, coordination number BCC के लिए 8 होता है फिर उसके बाद से BCC के लिए 8 होता है और FCC के लिए 12 और HCP के लिए 12 होता है APF नमबर तो already हमने निकाले ही थे इसके लिए 0.68, इसके लिए 0.74 और FCC का भी इतना ही approximate FCC के बराबर ही होता है ductility की अगर बात करेंगे properties तो यह BCC less ductile होता है FCC most ductile होता है और N, HCP इन दोनों के बीच का होता है नो बहुत कम होता है नो बहुत ज्यादा होता है ठीक है HCP ductile ED के मामले में एक्जांपल में देख सकते हो एक्जांपल में जैसे chromium आ जाता है, malabodynium आ जाता है tungsten आ जाता है alpha and delta iron आ जाता है फिर बाद में FCC में aluminum nickel steel, gamma steel copper gold और silver आ जाता है hc में zinc, zirconium, cobald, magnesium, zinc, blend यह आ जाता है इसमें hcp में तो यह point है थोड़ा सा आप इसका screenshot लेकर भी इसको आप लिख सकते हैं और इसको आप note down कर लिजे अपने जो भी आप note बना रहे है note book बना रहे हैं उसमें आप note down कर लिजे कि ताकि आपको इसे related जो भी आपको point है जो doubts है जो आपको समझ में नहीं आ रहे होंगे तो वो सारा doubt आपको clear हो जाएगा ठीके तो आगी के जो point है ना यह coordination number तो next video में मैं आपको समझा दूँगा कि coordination number क्या होता है coordination number कुछ नहीं होता है nearest atom attached to the particular atom होता है particular atom से कोई atom attached होता है तो उसका nearest जो point होता है nearest number होता है वही coordination number होता है वो चीज़े भी next video में आपको देखनी को मिल जाएगा देखते रहे है और अपने आपको best बनाते रहे है वही अच्छी तरीके से मन लगा के पढ़ेगा जिने देश की फिक्र है ठीके बाकी तो जिप अपना time waste करने के लिए करते है तो आप लोगों ने अपनी time waste नहीं करना अपनी मेनत लगाना है और इन सब point को समिछते रहना है तो देखते रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले बैल आइकन पर क्लिक करना न भूले और लाइक वीडियो को जरूर कर दे कि ताकि recommend कर सके other people के लिए other लोगों के लिए other student के लिए thank you